साथियों नमस्कार, मैं Rajendra Kumar news point of view से। दो दिन पहले हमने एक वीडियो डाला था जिसमें हमने Jinendra Dalal जी से बातचीत करी थी, जो कि एक RTI एक्टिविस्ट हैं और सामाजिक कार्यकर्ता हैं। उसी बातचीत का दूसरा भाग हम आपके सामने लाए हैं। इस बार Jinendra Dalal जी मध्य प्रदेश सहकारिता विभाग के और भी नटवरलालों के बारे में बताएंगे और उनके भ्रष्ट आचरण के बारे में भी बताएंगे और सूचना का अधिकार अधिनियम के बारे में भी कुछ उनसे बातचीत करेंगे। तो आइए Jinendra Dalal जी से बात करते हैं। दलाल साहब, आपने पत्रिका में ये खबर छापी है कि सहकारिता में जो तत्कालीन संयुक्त पंजीयक थे Arvind Sengar, उन्होंने अवैध मकान बनाया है, तो ये कैसे अवैध मकान हुआ, जरा बताने की कृपा करें।
तत्कालीन संयुक्त पंजीयक Arvind Sengar के पास हाउसिंग था सहकारिता विभाग में, और इसका उन्होंने बहुत दोहन किया और बहुत ही प्लाट इन्होंने प्लाटों की हेराफेरी की है। और दो प्लाट इन्होंने एक बहू और बेटे के नाम ले लिया, पर बहू के नाम के आगे हस्बैंड की जगह बाप का नाम लिखवाया, और जो अवैध था। दो हज़ार चौदह में इनके बेटे की शादी हो चुकी थी और तो इनको पति का नाम लिखवाना था इनके, पर चूंकि दो प्लाट एक साथ लेना थे इसलिए षड्यंत्रपूर्वक एफिडेविट वगैरह षड्यंत्रपूर्वक बनाए गए फर्जी, और इस तरीके से उन्होंने दो प्लाट प्राप्त किए। अब नियम ये कहता है कि पति पत्नी को अलग अलग प्लाट नहीं मिलते, तो इन्होंने बाप के नाम का इस्तेमाल किया इनकी मिसेस ने। अब उसमें क्या है कि जब प्लाट पे अलग अलग नाम है और दोनों प्लाट पे एक ही मकान बन रहा है तो वो भी अवैध है। हमने सूचना के अधिकार के तहत नगर निगम से पूछा कि भाई ये आ, मकान कैसे बन रहा है, तो उन्होंने कहा हमारे साथ हमारे यहाँ से कोई परमिशन ली नहीं गई साहब थे, तो वो भी हमने पत्रिका में छापा है, तो वो अवैध हुआ मकान। और पाँच करोड़ का मकान है तो पाँच करोड़ का मकान तो पाँच करोड़ उसके बाद आए कहाँ से?
सबसे बड़ी बात ये पाँच करोड़ आए कहाँ से? और चूँकि हाउसिंग सेंगर के पास था तो बाजार रेट से लगभग आधी कीमत में इन्होंने प्लाट खरीदे अड़ी डाल के हैं, और नहीं तो सामने वाले को ये कहते कि नहीं तो हम वो आप तुम्हारी सोसाइटी खत्म भंग कर देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, मतलब अड़ी का ही काम रहा है इसका। और जितने मध्य प्रदेश में घोटालेबाज थे, जब ये यहाँ सर्विस तत्कालीन नहीं हुआ था, जब नौकरी में थे तो नौकरी में थे तो सारे बैठे रहते थे इनके पास जितने घोटालेबाज थे, और बहुत कम घोटालेबाजों को सजा हुई है, सब बाइज्जत बरी हुए हैं, या फिर डी के नाम पे उनको उलझा लिया है बस, और कोई कार्रवाई उन पे नहीं हो रही है। तो ये जो मकान बना है ये तो अवैध रूप से बना है, ये बात नगर निगम जानती है। और मैंने सुना है कि ये इसका कहना है कि नगर निगम वाले आते हैं, मकान देख जाते हैं, मैं पाँच पचास हज़ार दे देता हूँ, चले जाते हैं चुपचाप। तो ये कब तक बांटेगा पैसे और कब तक नगर निगम के अधिकारी अंधे बने रहेंगे? मकान को गिराते क्यों नहीं जब अवैध बना है तो हैं? अच्छा, इधर हम जब सूचना के अधिकार के तहत तो कोई जानकारी मांगते हैं तो हर विभाग में ये स्थिति हो गई कि सारे जैसे ऐसा प्रतीत होता है कि चोरों का एक गिरोह हो, ये लोग एक दूसरे की जानकारी देना नहीं चाहते, सामने वाले से पूछते हैं हम आपकी जानकारी दे दें क्या, धारा आठ के अंतर्गत जानकारी दी दे, दे सकते हैं। उनसे पूछा जाता है कि आपकी जानकारी ये मांग रहे हैं, हम दे दें क्या। और हम जैसे पूछते हैं कि भाई इन्होंने जब ये भर्ती हुए थे, जब नौकरी में आए थे, तो इनके द्वारा जो दस्तावेज दिए गए थे उनके कापी मांगते मांग मांगी, तो उनकी कापी मांगने में देने में क्या दे, वो आठ है उसके अंतर्गत आता ही नहीं है। भाई सार्वजनिक हो गए जब तो उसको नौकरी मिली, जब उसने दस्तावेज दिए, तो जब उस पर नौकरी मिली तो उसके पर्सनल दस्तावेज कैसे हो गए? पर पर्सनल के नाम पे ये दस्तावेज छिपाने का काम करते हैं, जानकारी छिपाने का काम करते हैं, और चोरों जो भ्रष्टाचारी और नटवर लालों को ये प्रशिक्षण देते हैं कि इस तरीके से इनके दस्तावेज नहीं दिए जाएंगे। तो हम इसमें बड़े परेशान हैं, हमको दस्तावेज मिलते नहीं है ढंग से। अगर दस्तावेज मिले तो हम तो इनको सबको ठिकाने लगा दें छाप छाप के, मगर क्या करें साले दस्तावेज, क्योंकि वो तो एक तरह से गिरोह बन गए सब, कोई एक दूसरे की जानकारी देना नहीं चाहता, क्योंकि अगर मैंने इसकी दे दी तो कल वो मेरी देगा। इस डर से सामने वाले को पूछते हैं कि साहब हम आपकी जानकारी दे दें, तो मूर्ख सामने वाला कहता है नहीं हम मेरी जानकारी मत दो, पर्सनल है। पर्सनल कैसे हो गई जब तू नौकरी में उसी जानकारी से लगा है, उन्हें दस्तावेजों से लगा है, तो पर्सनल जानकारी कैसे हो गई? मुझे बड़ी दया आती है, अब क्या करो साहब, कब तक लड़ते रहो, फिर भी हम तो कोशिश जारी है और लड़ते रहेंगे।
नहीं तो इसके इसके लिए तो राज्य सूचना आयोग है, वहाँ आप कंप्लेंट कर सकते हैं।
कितनी राज्य सूचना आयोग में कितनी कंप्लेन लगाएं, वो वहाँ निराकरण इतनी जल्दी कहाँ होते हैं।
जब हाई कोर्टों में निराकरण में सालों लग जाते हैं तो ये निराकरण इतनी जल्दी कहाँ होंगे साहब? न्याय तो एक तरह से ऐसा हो गया कि अब आजकल क्या है कि जो भ्रष्टाचार में लिप्त रहता है उसकी चमड़ी इतनी मोटी हो गई है कि वो सोचता है कि पहले तो मैं मेरे खिलाफ एफ I R हो गई तो पैसे देते रहेंगे, चालान पेश नहीं करने देंगे, है ना। फिर चालान पेश नहीं करने देंगे, फिर रिटायर्ड हो के आसपास पहुँचेंगे, चालान पेश होता है, और चालान पेश होता है तो दो और तीन साल की सज़ा होती है जिनकी जमानत यहीं हो जाती है, है ना। उसके बाद जा, जाते हैं कि हाई कोर्ट जाएगा तो हाई कोर्ट बीस साल, और बीस साल में तब तक तो निपट सुलझ लेना है सामने वाले को। तो इसलिए ये भ्रष्टाचार में लिप्त व्यक्ति बेशरम होते जा रहे हैं। इनको मालूम है कि हमारा कुछ नहीं बिगड़ सकता है, तो बहुत कम लोग होते हैं जो सज़ा पा सक पाते हैं। बाकी नाइन्टी परसेंट लोग तो मैं देख रहा हूँ इतने बरसों से कि या तो निपट लेते हैं या अपने बाइज्जत बरी होके और वो अपने वो कर लेते हैं। तो और ये आवास संघ वगैरह उदाहरण है कि दो हज़ार चार में आवास संघ के में एफ I R हुई थी, ट्रक भर के दस्तावेज गए थे ई ओ डब्ल्यू में, मगर बेचारे उन लोगों के खिलाफ चालान पेश हुए जो मामू मामूली मामूली कहीं आ, हल्के से हस्ताक्षर वगैरह में लिप्त रहे हो। बाकी जो मेन मेन जो ड, ड, उस ज़माने के नटवरलाल या भ्रष्टाचार के मुख्य आरोपी रहे हैं, उनको तो कभी चालान पेश हुए ही नहीं है। वो अभी भी आज आज भी खुले घूम रहे हैं। तो ये भी समझ में नहीं आ रहा है कि क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, कहाँ जाओ, इन लोगों को सज़ा कैसे दिलवाओ। ये सब एक बड़ा, बड़ा पेचीदा विषय बन के रह गया है।
तो आपको तो पंद्रह अठारह साल हो गए RTI एक्टिविस्ट का काम करते हुए,
हाँ
तो ये जो नए लोग आ रहे हैं, जो कुछ सूचना निकालना चाहते हैं, तो वो कैसे काम करेंगे? मतलब ये सूचना का अधिकार का कोई मतलब रह गया है कि नहीं रह गया है?
नहीं, धीरे धीरे एक समय था सूचना के अधिकार में दस्तावेज ढंग से दिए जाते थे। अब धीरे धीरे सूचना के अधिकार की स्थिति ये हो गई है कि कुछ भी बहाना करके, अब जैसे आवास संघ हुआ, आवास संघ में गवर्नमेंट पूंजी लग रही है, गवर्नमेंट दे रही पैसा, वहाँ कहते हैं हमारे साथ सूचना का अधिकार नहीं है, वो लागू होता है। मार्केट में कहते हैं कि साहब अपने सूचना है, राज्य सूचना आयोग के खिलाफ लगा रखा है हाई कोर्ट में, दस्तावेज कुछ नहीं है देना, दस्तावेज कुछ नहीं दिखा रहे हैं, बस वो बीस पच्चीस साल पुराना कोई कागज़ दिखा देंगे और बता देंगे साहब हमारे यहाँ सूचना का अधिकार लागू नहीं होता है। ऐसे ही बैंकों में, कोऑपरेटिव बैंकों में जनधन की और जनधन की इतनी बर्बादी हो रही है, इतना भ्रष्टाचार हो रहा है, मगर कहते हैं कि भाई जिला बैंकों में लागू नहीं होता है सूचना का अधिकार। अरे भैया, तो सूचना का अधिकार लागू नहीं हो रहा है तो फिर ये इतने घोटाले क्यों हो रहे हैं? और इतने घोटाले हो रहे हैं तो सूचना का अधिकार तो लागू होना चाहिए। जनधन का पैसा है तो जनधन का पैसा क्या आप भ्रष्टाचार और उसी उसी में उड़ाओगे क्या? भ्रष्टाचार में मतलब गबन कर करके वो करोगे, संस्थाओं को बर्बाद करोगे क्या? और बिल्कुल संस्थाओं को बर्बाद करने में ये Arvind Sengar जैसे लोग रहे हैं जिसका रिकॉर्ड रहा है कि उसने जीवन में कभी नियम अनुसार कोई कार्य किया ही नहीं। उसने जितने भी कार्य किए अवैध किए, डंके की चोट किए और कोई उसका कुछ नहीं बिगाड़ सका। उसका कहना है कि मेरा कोई कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा, हर आदमी को जो मेरी शिकायत शिकायत पे मेरे खिलाफ कार्रवाई कर सकता है, जो मेरे खिलाफ कार्रवाई करने में सक्षम है, उनके मुंह में मैं इतने प्लाट ठूस चुका हूँ कि वो कभी मेरे खिलाफ जा ही नहीं सकते। और ये बात सही भी है कि वो बाइज्जत बरी होके और आराम से मंत्री जी के यहाँ बैठा है और अपना आप को मंत्री जी का दत्तक पुत्र बताता है।
तो आप तो आप तो इतने अनुभवी हो RTI में, तो कोई यूनियन नहीं है जो RTI एक्टिविस्ट की जो ये सब सरकार को बता सके कि उनको क्या प्रॉब्लम फेस हो रही है?
कौन बताएगा? सब अपना अपना मतलब से अपना अपना वो करते हैं। भाई अपन समाज सेवा की दृष्टि से कोई ये काम करता ही नहीं है। अगर समाज सेवा की दृष्टि से करे तो मज़ा भी आए। वो तो सब ये है कि भाई ठीक है, आप तो खाओ और हमें भी खिलाओ, उस वाले उस पर चलते हैं लोग बाग ज़्यादातर। और यही हाल सब जगह के हैं। और हम कोशिश ये करते हैं कि सामने वाला एक्सपोज हो।
दलाल साहब, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बातचीत करने के लिए। हम आपकी बात विवेक दीक्षित जी से कराते हैं जो कि RTI एक्टिविस्ट हैं। आइए उनसे कुछ RTI की जानकारी लेते हैं। दीक्षित जी, कुछ Mukti Ki Udaan मैं देख रहा हूँ आपके सामने पड़ी हुई है, तो इस पत्रिका के बारे में कुछ बताइए।
ये Mukti Ki Udaan जो आपने निर्भीक पत्रिका आप निकाल रहे हो, बहुत ही बढ़िया पत्रिका है आपकी। और इसके अंदर आपने मुख्यमंत्री से लेके सहकारिता मंत्री और उनके नटवर लालों के बारे में आपने इसमें काफ़ी कुछ लिखा है। और ये सहकारिता विभाग के नटवर लाल हैं और इस तरह हावी है कि RTI में भी जानकारी निकालो आपको तो इनका मकान जो आपने लिखा है संयुक्त पंजी Arvind Sengar जी का मकान, जो मकान बना हुआ है आपने फ़ोटो भी छापा है उसमें उसमें फ़ोटो पूरा एक मकान का है जबकि प्लॉट दो हैं। तो नगर निगम को में शिकायत भी हुई इसकी, तो नगर निगम को जानकारी इस बात की है कि ये दो प्लाटों पर एक मकान बना हुआ है हैं तो ये किस नियम के तहत इन्होंने दो अलग अलग प्लाटों पर एक मकान बनाने की परमिशन दी?
हम्म
ये RTI क्या करेगा? ये तो सामने प्रत्यक्ष दिखाई दे रहा है, सामने दिखाई दे रहा है, तो इस पर कार्रवाई क्यों नहीं हुई है? इसमें आपने लिखा, नगर निगम लिख रहा है परमिशन नहीं दी गई। अब परमिशन नहीं दी गई तो ये मकान कैसे बना हुआ है? बीच से शहर में बना हुआ है, भोपाल शहर में बना हुआ है, कोई बाहर गांव खेड़े में नहीं बना हुआ है। तो ये सामने प्रत्यक्ष दिखाई दे रहा है। लेकिन ये क्या है, ये भू माफियाओं का, यहाँ के नटवर लालों का, सहकारिता के प्लॉट हैं, भूखंड हैं, इसलिए इन पर कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। लेकिन आप लोगों की जो आप पत्रिका छाप रहे हो बहुत अच्छी है और बहुत बढ़िया है। इस तरह करते रहेंगे, जब हम छोटे छोटे प्रयास करेंगे तभी इन नटवर लालों पर कार्रवाई होगी। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद जो आप पत्रिका इस तरीके की निकाल रहे हो।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद दीक्षित साहब, thank you very much हमसे बात करने के लिए।